तो आज हम देखने वाले हैं exercise 6.3 का question number 3 चलिए start करते हैं और I hope आपको अच्छे से सारा चीज़ समझने आगा आपको अच्छे से सारा चीज़ क्लिए हो जाएगा चलिए start करते हैं तो question पढ़ते हैं तो हमें क्या करना है है कि सबसे पहले trapegem बनाना तो देखिये एक trapegem हम बना लेते हैं कि यह हमारा trapegem हो गया अब इस trapegem का भी नाम पहले से दे रखा है ए बी और c d a b c d trapezium हमने बना लिया यहाँ पर तो diagonal a c और b d को connect करना है तो यह देखिए a c यहाँ से ऐसे connect हो जाएगा और b d यहाँ से यह connect हो गया ठीक है तो generally a c और b d इस trapezium के दो diagonal है जो की intersect कर रहे at the point o तो यह o यहाँ का point हो गया जहाँ पर यह दोना intersect कर रहे है अब आपको क्या करना है using a similarity criteria for two triangle so that o a यह o a is equal to o c sorry o a by o c बराबर o b by o d आपको proof करना है और यहाँ पर एक चीज़ और दे रखा है कि a c जो है वो a b जो है वो parallel है किसके dc है ठेक है तो जब parallel होता है तो concept उसका भी हम लोगी use करेंगे जब parallel होता है कोई चीज़ तब देखते हैं जब parallel होगा तो क्या होगा तो parallel होने के बाद है यह line और यह line जब एक उसे के parallel हो गई तो इनके जो internal sorry interior angle जो है वो भी आपके equal होगे that means यह angle जो है वो इस angle के equal होगा यह जो angle है वो किसके equal होगा इस angle के equal होगा और यह जो angle होगा vertical opposite angle भी आपका equal होगा ठेक है तो तीन angle हमको आपस में इसके equal मिल गए तो अगर हम triangle यहाँ पे देखे यह angle जब भी हम यूज कर रहे हैं तो यहाँ से हम यह वाला angles के भी नान में लिखेंगे तो यहाँ पे देखे क्या लिख सकते हैं d o c हमने लिखा है तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे d o a तो triangle कौँ साम लोग ने लिया d o a that means जब आप यह चीज़े लिखेंगे और civility जब हम प्रूव करेंगे तो वहाँ पे हम देखेंगे कि d angle angle b के बराबर है o के बराबर है a c के बराबर है ठेक है तो इस चीज़े इसको अगर धियान रखेगा तो ज़्यादा बढ़िया आपके लिए रहे रहे है तो यहाँ पे अगर हम triangle d o c को देखो d o c को और triangle b o e को देखें तो हम यहाँ पे क्या क्या चीज़े मिलते हैं तो सबसे पहले देखें angle d c o जो है angle d c o d c o वो किसके बराबर हो जागा तो यह किसके बराबर हो जाता है तो हम कहां से नाम स्टाट करेंगे angle के दरू चलेंगे तो b a o तो d c o जो होगा वो angle b a o के बराबर होगा क्यों alternate interior angles क्यों क्योंकि a b जो है वो पैरल ने किसके d c के यह हमने पहले कर चुका है तो यह reason हमें clear होगे इसी तरीके से हम क्या सकते हैं कि angle अब देखे c d o हम दे लिया क्या लिया c d o तो उसे हिसाब से क्या हो जागा a b o तो हम देख सकते c d o is equal to angle a b o तो यहां पर हम देखें तो यहां पर हम देखें तो triangle d o c और d o a यह दोनों similar होगे कैसे बाई ए ए ए ए ए similarity क्रिटेरिया किसे यह पूरे triangle similar होगे तो बाई ए ए ए ए similarity क्रिटेरिया से है similar होगे तो जब यह similar होगे तो उसके बाद जो चीजे रह गए जैसे एक similarity के बाद अगर हम बाते हैं तो हम दिख सकते हैं यह दोनों को ध्यान रहा है एक एंगल फर्स्ट है और यह थ्री वाला बना हुगा है that means हम लिख सकते हैं od by ob is equal to od by ob is equal to क्या लिख सकते हैं oc by oa यह चीज़ हम लिख सकते हैं लेकिन हमें चाहिए क्या यह चीज़ हमें क्यों कि यहां पर क्रॉस्पॉंडिंग साइट्स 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 क्रॉस्पॉंडिंग साइट और क्या है O V by O D हमें मिला क्या है O D by O V तो हम इसे क्या कर देगा इंटर चेंज कर देगा तो यहां से लिख सकते हैं O V by O D is equal to O A by O C और यह चीज हमें यहां मिल चुके है तो इसी तरीके से यह हमाया प्रूव्ट हो गया तो बहुत असान था बिसीक अधी आपको सारा टम बस जहां रखना है आपके कोश्चन बहुत इसली सौर्व हो जाएगा अगर कोई अगर प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट कोश